शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें झाल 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 टारे जारे जारे ऑजा मेला किन फम्हार ब कर दृल कि भी फिसारी बेला कि पर लोग्जा से खिलना फिसले हो जिल सु खिलना जारे जा लोग्षकING लग्या दिलना है तपनो हरा हरा रहे मेरा घर अंगरा, मैंने जिसे चाहा वही मिला सज़ना, खाग जगे सच्छे हुआ मेरा जपना जणा जगे सब्सक्राइब है हुआ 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 है लच्मी के जैसी प्यारी ननन्द है लच्मन सादे वर मिला सेवा में लिकी जीवन सुझारों कभी भी न भूलूं धरम अपना मैंने जिसे चाहा वही मिला सजेता खादी जजी सची हुआ मेरा शब दिना हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह पूजा से अपनी इस पसनाय। अपना यही है मेरा थेराग मुझे को आपने शम्डी तरी सदा सुखी रहे मेरा घन अगना। मैंने जिसे चाहा वही मिला सजना भाग जगे सच हुआ मेरा थेराग मुझे को आपना। हाग जगे सची हुआ मेरा थेराग मुझे को आपना। हाग जगे सची हुआ मेरा थेराग आपना। जा हो दो एक पर आपके अब्सक्राइब करें कर दो करें कर दो करें अच्छा बाबा अभी तुम लोग मेरा दिमाग मत चाट हो और बोलो क्या बगवान का प्रसाइब कि अगल कि बंद करो गये तो इसका अख तो भी पड़ाय खुद बखुद बेज़े में उतर जाएगी परक्षानी दोगे तो भी डिज़ी मिल जाएगी हाँ चाप नोकरी नहीं करोगे तो भी तनका खुद बखुद घर में आजएगी तुम लोग मुझे पढ़ने दोगे के नहीं मेरा एक्जाम सर पर है भागो यहांसे चलो हाँ हाँ पड़ो लिखो हमारा अशिवात तुम्हारे साथ है मेरी माँ मेरे बाप भागो भागो माँ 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 पेशाद लो पागवान तुने अपने इस ख़जाने से बिकारी को सब कुछ दिया गर एक कीने किए है तो वह है शान्ती कि इस घर में शांती नहीं में इस तरह इस एस अंधार में में मर्द के लिए गश्थ जरूरी और के जरूंज रूरी अप है त्बेगा दरी कर लो पड़ाई आग्या एक हा अटम भॉन माँ है अरे या कुवे में खूचकर मर गए कहा गए अरे सामने कोई आता नहीं क्या बात है सुबह सुबह शब्दों के गोले मार मार के इस घर को मैदाने जंग बना देती हो एक बात बताओ हिटलर तुम्हारा बाप था क्या तुमने फिर मेरे बाप का नाम लिया अरे भागवायां तो तुम ही खामोच भैट जाओना कितना चिलारों मकान की जट और जाएगी चिलाओंगी नहीं तो और क्या करूँगी इस घर में तंजलातों की भूत रहते हैं बातों से कोई सुनता ही नहीं तुम मुसे बातें करती है या मुसे लातें चलाती हो देखो जी तुम मुसे फिर उलच रहे हो अरे मैं जहरीले काटों में उलच सकता हूं मगर मैं तुम से नहीं उलच सकता है मेरे बाप की तोबा है अरे भागवान तुमारे पास है मेरे पास कहा है में तुमारे सर भीडा के व्यूर्ने खाती कहां से, रात को खाना खाती है तुम सोगई और अभी सोगे उठी हो को तो एक नोकर रखनु नो रात को तुमको सबने में खाना कहाद दिया करे तुम आपने बेहुदा मतांग बंद करते हो या नहीं भूग के मारे पेट में चूवें घुध्रें लानत बेजो न्चुवा बेजो तुमारे पेट में लीजी नाश्ता तेयार है कहां रखूँ मेरे सब पर रखेगी तो खाओगी कैसे ऐसे उठाकर तुम क्यों बढ़ाते हो यह नहीं पेनाम भगवान का राच चल रहा है शैथान का नहीं मैं तो भगवान को याद कर रहा था मैं तुमसे मेरा दिमाग खराब है जो तुमसे उलचूँगा लानत भीचो रख दे यह यह नाश्ता है और यह कल मुई मेरा बादाब का दू कहा है हो क्या अपने बाब को पिलाने के लिए छुपा कर रखा है नहीं माजी माजी की बच्ची चल क्योड़ दायन कहीं की पहले तो मेरे पहाट जैसे बेटे को खा गई अपनों जोने किस-किस को खाने वाली है नहीं बहू एच्छोंगे बहू जी माजी बहु ंäng अि मैंने तुझे सूख्य मेरे वंगवय केने कलिए का था हूए मन अमय अर्यमार्य आ कर दो है यह वाबी आर्यावी कि उजरी भाबी ने नहीं बलाए था भाबे बुला है था तरी मा क्यावा ऑन म depicted माच्चे ज़ा टेरी मां आ brilliant वो मा मेवे तुम्हे लाया था लेकिन तुम्हारे घर में बिल्ली है न वो खा गई देखो न मा यह हमेशा मुझे बिल्ली कहता रहता है अगर यह ऐसे जड़ाते रहा तो मैं अपने सर्सुराल चली जाओंगी हां सच ए भगवान तेरा लाख लाख शुकर है उमा तुमने ज लालू राम जी उर्फ ललीत प्रसाथ क्या सब्सक्राइब कर नहीं नहीं खैरियत की रोशनी नजर आ रही है अच्छा वो भी अगर आपकी मर्जी हो तो वो कैसे मेरी प्यारी बहने पहली बार सस्रुराल जाने का नाम लिया है अगर आप आगए क्या बात कर रहे हैं सही बात कर रहा हूं नेक काम बेटेरे किस बात की प्लीज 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 चला गया ज़रूर कोई लफ़ड़ा होने वाला है उमा तर्लिंग उमा मैं तुम्हें लेने आया हूं चलो मेरे साथ अगर क्यों अरे पहले माल कमा बना जाड़ी अखरेश फिर मेरे लाड़ी को ले जाने की बात कर वो तेरे सड़े हुए जोपड़े में नहीं रह सकती अरे सड़ा हुआ तो क्या हुआ तेरी मेहनत का जोपड़ा है अग यहां से अरे आज मैं अकेला नहीं भागूंगा की तरह उमा मैं तुझसे एक बात पुछना चाहता हूं तू अपने पती परमिशर की साथ आना चाहती है नहीं नहीं जाती मैं तुझे जबर्दस्ती भगा के लिए जाओंगा तुम सास हो या भूलन देवी अरे क्या सास है लकड़ी किसे वह बात ही नहीं करती देखनेना मैं लेकर जाओंगा और आला या बेटी को ले जाने वाला अरे खुद की शादी में मैंने ब्रातीयों का भगा दिया था हाँ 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 हिए है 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 अब है रास्ते है पाइल उसको तो छोड़ तेरी क्या लगती है रे बताओं बता चलो बता ही देते हैं है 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 थाँ तेरी है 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 प्रड़ाएब को हुआ है हुआ है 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 यह है दा दाना बताऊंगा था है कौन थे यह लोग है पता नहीं है मुझे घर जाने की जल्गी थी उस आदमी ने कहा चलो मैं तुमें लिफ्ट देता हूं रास्ते में तीन-चार गुंटे और बैट गए और इसी तरह मुझे यहां ले आए कमाल करती है अभी इस तरह से कोई अंजान आदमी अगर लिफ्ट दे दे तो क्या उसकी गाड़ी में बढ़ जाना थी मुझे क्या मा और दूसरी अकल पर कभी कभी अपनी अकल की आखों का भी इस्तेमाल कर लिया करो दुबारा धोका नहीं खाओगी कि चलिए मैं आपको घर छोड़ देता हूं अरे रुक क्यों गई अकल की आखों से देखिये क्या मैं गुंडा लगता हूं ऐसा तो नहीं का मैंने आप नहीं कह रही मगर आपकी चैरे का उड़ावर रंग कह रहा है चलिए कर दो आप यहां रहती है अच्छा मैं चलती है वहारे उपर वाले वाह क्या जमाना आ गया है यह दुनिया भी कितनी बे मुराववत है जिनकी मदद करो शुक्री आदा करना तो दूर की बात है घर बढ़ा कर चाय को भी नहीं पुछते हैं वेरी वाले आयम सुरी मैं मजबूर हूं मेरी मजबूरी का दूसरा नाम मेरी भावी है जो मुझ पर बहुत सुल्म करते हैं कमाल है यह कैसी भावी है भावी तो मा का दूसरा रूप होती है मेरी भी एक भावी है लेकिन वो तो मुझे मासे भी ज्यादा प्यार करती है आप बहुत कुछ नसीब है जो आपको ऐसी भावी मिली अच्छा तो चलो मेरे साथ कहां मेरे घर मैं तुम्हें अपने भावी की हाथों के बनाई हुई गरम गरम चाय पिला हुए अब अड़ा कि मैरे भावी को पता दों के मैं तुम्हाले साथ गई निकाल देगे तो क्या हुआ अगर तुम इस घर से निकाली जाओगी तो मैं अपने लिया ओऊ-च्छा इतनी यहम दॉर्द土 हो गेए मूझ से अरे हम तो चलते फिरते हमदर्थ दवा खाना है झीशी को तरम करआते हम दर्द बनकर उसके दर्द का इलाज करना बैट गए तुम्हारी हसी कितनी खुबसूरत है क्यों कुछ गलत का मैंन है वो तो नहीं मालूम मुझे लेकिन आप अच्छा बोल लेते हैं अरे जब सामने क्या मरा हो तो डायलोग मारना ही पड़ता है मेरा ख्याल है अब मैं चल हुआ हुआ है महाराणी जी आए बहुत चल्दी लोटाइं कॉले से रात गुजर जाने देती कल सुबे तश्रीव ले आती भाबी आज घर लोगते समय मुझे कुछ बदमाशों ने घेर लिया था अच्छा बदमाशों ने घेर लिया था मैं सच कह रहे हूं भाबी अच्छा बदमाशी की चाल चलती है उपर से तेरी मेरी आखे दिखाती है आने दे आज तेरे भाईया को अब कहो जी तुम अपने चिचुरी हरकता से बाज आ जाओ नहीं तो अच्छा नहीं होगा मैंने क्या हरकत की पहलवान क्या मेरा मतलब है भागवान तुमने कहा क्य आने दे तेरे भाईया को तो इसका भाईया ऑफिस से यहां एक सेकिंड में अब कहो क्या कुम है मुझे क्या पूछते हो पूछो अपनी लाडली बहन से यह यह कॉले से आने का वत्त है मैं दो घंटे से उसके इंतजार में टहल रही हूं तुम तो टहल टहल कर एक्दम इसके दिखाती है उसकी यह मत तुम यह मत कहते रहों के और यह एक दिन हमारे मुझे कालिक पोच्ट के विरादरी में नर्फ कटा के उर जाएगी उसकी यह मत ओपकरना घड़ी घड़ी हिम्मत नहीं चाहिए न मैं उसे ठीक करता हूं तेखो तुमें काम करो मेरे लिए ग पेट्रोल का काम करती है जाओ जल्दी जाओ और सुनो तरह गर्मा गर्म भजिया भी बना लाना है अच्छा उसकी यह हिम्मत अरे क्या हुआ अरे यार मैं समझा समझा के तुझे बूरा हो चला हूं और तेरी खोपड़ी में बात ही नहीं आती पगली सुन भगवान ने इस दुनिया में दो कसम की मिर्चियां बनाई है एक तो वो जो पेड़ से लटकती है और दूसरी वो जो जबान से टपकती है औ अगर तक किसी का दिल दुखाना देना उसके कलेजे को ठंड़ नहीं पहुंचती मगर तुक खपराती है जब तक तेरा यह भाई जिन्दा है ना तब तक ऐसे लोगों की बातें इस कान से सुनकर उसी कान से निकाल देना है इस कान तक पहुंचनी मत देना समझी हाँ कान खोल कर सुन ले आशा अगर तुने तेरी भावी को दी निराशा तो बदल दूगा तेरे जीवन की भाशा समझ गई आशा पर यहां बोला समझ गई बैया हां और खबादार पिर मैंने भी वह शॉट्स मारें उनकी तो बिल्डिंगों के खंब हिलाग रख दिये अगर तुझे तुझे कहीं चोड़ता नहीं लगी लगी दिल पर लागी करजवा कटार अब भावी जब भाईया भी इतने दिन घर नहीं आते तो तुम्हारे दिल में भी तकलिफ होत हालका हालका मिठा मिठा खटा खटा अब नहीं यह थी मेरे साब ना तो ऐसी बाते करता है आप भावी देखो तुम मेरी मधर फ्रेंट हो यहनिके माल जैसी दोस्त मां तुमसे नहीं कहूंगा तो और किस से कहूंगा वा इससे में चुके से उसका एक फोटो भी चुरा की कि दिखाओ कि अगा जब तक यह मामला जमना जाए तुम भाईया से भी कुछ मत कहना हां जब तक मैं लड़की देखकर हाना के दू तब तक तो मामला आगे नहीं बढ़ाना लेकिन भावी अब क्या है मुझको तो लगता है कि मामला आगे बढ़ चुका है आगी उब ओनर को प्यार करने का सबक तुम कहता है हेलो हेलो डार्लिंग हरम खोर डार्लिंग होगी तेरी मा तेरी बेन तेरा पुरा खांदन यह तो ऐसा लग रहा था जैसे किसी सड़ी हुई खून चाटने वाली चुड़ेल ने फोन उठा लिया था उठाश प्रक्तिस प्रक्तिस आशा है वोन्स मौतर नहीं तुमारे नाम है नुरों निसा मैंध निशा कमरूरिंश दुखतरम रज्चा करी मौम डली। चूना है लगेने वाला बैस बैस क्या काम है अशे से तुमें जैदर असल क्या है आंटी। हमोश मैं आंटी नहीं मैं उसकी भावी बोल रही हूं आपकी इजाजत हो तो मैं आशा को अपने साथ ले जाओं सब्सक्रास विश्पड़ क्सरें उसके की तेंप एक दी लिए ईजाद hablar उश्पड़ कोरे मीदेugenilian अप्राम बाबू है ना अगर आप मैं डॉक्टर शर्मा की बेटी दीपा हूं वाप कीजिगा मैंने आपको पैचाननी जी कोई बात नहीं लोग बर्सों में अपने आपको भूल जाते हैं मैं तो फिर भी गैर हूँ शर्मा कीजिगा दीपा जी आपकी पिता जी ने आपकी अब आपके तस्वीर मा को भेजी थी लेकिन मैं शादी के लिए ना कर सका वो इसलीके मैं मैं किसी और से प्रेम करता था इसमें माफी मांगनी की क्या बात है शादी ब्या तो मुकदर से होते हैं जोड़े तो उपर ही बन जाते हैं सरफ फेरे इस दुनिया में होते हैं कैस मैंने सुना था कि आपकी सगाई किसी पाइलेट से हुए जी मगर शादी से पहले ही लेइन ग्राइश में उनकी टेथ होगी वह आम सॉरी फिर आप फिर क्या यह सद्मा पिता जी भी सेह ना सके वह भी गुजर गया और फिर शादी से मेरा भी दिल लोट किया घर बसाने का या किसी की पत्नी बढने का इरादा ही छोड़ दिया अब आप क्या कर रही हैं टॉक्री कर रही हूं लोगों की सेवा करके सुखब दोड़ती हूं बाम में प्राक्टिस करने का इरादा है बस वही रहूंगी अच्छा बाम में है वेरी गुड चलो अच्छा है हमारे शेहर में महमान वंकर आ रही हो कुछ बाफी मांगने का तो आपको यह है मेरा घर का इड्रेस थांकिय। अच्छा बाबा मां कर दो आने में क्यों देवी हो गई सोचते सोचते में तो सोगई तेरी खाब में में तो हो गई अच्छा बाबा में क्या देखा मैं तुम्हे माहों में भरती थी तो मुझे हो, भूमें कि इसके जड़ी अजसे शी है लो जाली तुम के से हो तो यह मा जाली मैं अच्छू अब मुझे जाना है क्या वह किसी को आना है वो लड़ी की है यह लड़ी को दिल तुम्हारा क्यों धरका वो एक जोजोद हमारी है यानी उनायको आरी है घरोटे क्या मिलोगे तुम्हे मिल तो क्या कर लोगे तुम एक को जोदेखोगे तुम तो चार चार को देखेंगे हम सॉरी बाबा, I'm very sorry और इसी से अपना मिलेंगे थाते हैं तेरी अक्सम हाई डालिंग, तुम कैसे हो? यह मैं डालिंग, मैं अच्छा हूँ अच्छा हूँ हो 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 अपना पाहर मिलेंग, ना मुम्किन हो जाएगा ना जाने तुमारा हसी मुझे थने आएगा तुम्हे वो पसंद है? बहती मुझे ओ हो, दुखे में मुझे क्यूं रखता फिर चचचकर मुझे चराया क्यूं और किसी का होना था तो मुझे यार बढ़ाया क्यूं यो मुझे चराया क्यूं तुम्हे यौर ढिनाह तिर्डमा म् लिल्हा ओ बाहती ते वॉनाह गजिंषा क्यूं खबगे प्रिर्डबता दो मुझे और एक्री दीवे अब ना मिलेंगे, हाटे है मेरी परणी हेलो डारली, बोलो डारली, हेलो डारली, ये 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 अब हम नूरों तुम लेंगे, खावु में हम खोई रहे भी अब हम ऐ कृ सर्वीटाइजी, ये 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 या और ये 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 अविस तेरा बुडापा भी बहुत दूर है कहते हैं कि बेटा नुटो की जवानी होता है तो बाप बेटे का बुड़ात रहा हुआ है या यह आप बुड़ी हो गया यह एक तो प्रूंही तरह बुड़ी हो गही है बात का हुआ है वैसे मा है नहीं बात का है और बेटे अधरी देने जा रहा हूं पाइन हो मा जुग जुग जी हो बेटा कैसे हैं आप अच्छी हूं कैसा तू ठीक हूं यह तुम्हारी लिए और इसमें तुम्हारी वह पर्फियूम्स बगर बगर जो मंगाई थी ना सब ले आया हूं कितना ख्याल एक यह एक गिलास पानी तो नहीं पिलाता है जूत क्यों मैं तेरा बड़ा बेटा हूं कमाता हूं इसलिए तेरा ख्याल रखना मेरा फर्स है यह विचारा जोटा है पड़ रहा है तो हुकम करना तुझे क्या चाहिए राम अच्छा हुआ तो आ गया तेरे जाने के दो दिन बाद मेरा दो किलो वजन कम हो गया तुन लौ तो मैरे पीट के ऊपर पारक के चली गई तब जाके मुझे मुझे मालूम पड़ा कि वजन दो किलो नहीं बड़ा हुआ था तू का चल लिया रही तेरी नए मोटर्शैकल की और होंडा लाया हूं हांडा हूं मुसे कोई संबालो मुजे चक्करा आ रहा है नमस्ते भावी कैसे हो अब्लाइड डीट। मैं आपके लिए कपड़े और बच्वों के लुक्स yhtसा और इसमें थ्यूरिया मेरे लिए क्या लाए तुम्हारे लिए ऑपारले ग्या मैं ऐन्म बुक्राम गूँक्तव के वह जो है यह आ क्या ़रह तो घर में चल रही है गर नहीं नहीं एक देखते रहना अब आगे यार तुम बीवी हो या सी आईडी ऑफिसर हो बिना देखे ही पहचानगे बीवी तो पती को सूम कर पहचा लेती है और आपके बगए कौन छू सकता है या तुम बहुत धार्मिक बाते करती हो वैसे आज मेरा मूल बहुत रोमेंटिक है आखें बंद करो ना क्यों आखें बंद करो ना क्यों आखें अरे बहुत कुप सुरेत हैं लेकिन इतने किम्ति हच्च नहीं है कुप खयार रखा जा रहा है सबका किसी को हार किसी को मोटर साइकल किसी को चड़ी और एक खम है कि हमें कोई पूछने वाला ही नहीं हाँ भाई पराई जो हो गई हूँ पड़ी तुझे क्या चाहिए था मुझे यह हार चाहिए यह लेलो जीड़ी है क्यों हूं मैं तुम्वाले दूशा हर ले आऊओ अरे तुम मेरे साथ ससूराल चल ऐसे दस-दस हार बनवादू को तेखो जी मेरे मुए मत लगो अच्छा नहीं होगा यह कौन सी नहीं बात क लाई साथ रहेकर कभी अच्छा होगा अब अब चुप भी करो हुँ देखा यह ऐसा है मैं स्कुरू ंटाइट करके आता हूं पहले स्कुरू हैी brow आध ककी पहले करने का मा वह सब करें आख करमा को क्या होता था न्य कूर्व यह पिशी ने jak आप ने बताया कि आप यहां है अचानक अभी तो आपके साथ में सफर करके आ रहा हूं जी हां सफर तो करके आ रहे हैं लेकिन आपने मुझे कुछ ज्यादा सफर करा दिया जी मतलब मतलब यह कि आप मेरा सूट किसले आए और अपना छोड़ आए यह अंधर यह यह पनी नमस्ते नमस्ते मेरे नाम डॉक्टर दीपा मेरे नम सीटा है बहुत साइह नाम है एक तो राम जी की पतनी के हिसाब से दूसरी नजर न लगे आप बहुत खुबसरद हैं और तीसरी जिस तरह आपने राम जी को अपने प्यार की जंजीरों में जकर रखा है उसके रास्ते भर आपकी तारीफों की माला जप रहे थे बेटिये कहिए क्या पीएंगे आप कुछ ऐसा पिला दीजिए कि मरी सिर्फ मेरी ही तारीफ करने लगे जिस तरह ये आपकी तारीफ कर रहे थे पहु आप पहु आप पहार से आया है जौदा साल के बनवा से तो नहीं आया मैं पहु आया ये इसनी जोर-जोर से कौन चला रही है चले मेरी मा है ये दिन में चला पश्यव तो उनका खाना अजब नहीं होता है तो वहाजार बार किससे जगणा नए तो रात को निम नहीं आती है कि अच्छा में चलती हूं अरे वो चाह ला रही है सीता वो जी नहीं फिर कभी अच्छली मैं कुछ आप मेरा सुटकेस तो इनायत कर दीजिए जैस यह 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 आपका है प्लीज कि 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 अच्छब अच्छब एक पपी दो ना कि तुझे पता है आज दिन कौन सा है अच बुधवार है अरे बुधवार की चाची आज तेरा जनमवार है अच्छा है यह यह सब क्या है भीया जरा हटना हम चाल कि राके मुकद्दस दिन पर मावद वलत अपनी चोटी बहन को तौफों में तोलना चाहते हैं यह पैकेट बड़ी नदाकत और नफासत के साथ खुला जाए जो हुकमाली जाएं जल्दी करो हम अधियू लाइक इट बहुत अच्छी है अधिया आप मेरा कितना ख्याल रखते हैं तकदीम ने एक ही तो बहन दी है उसका ख्याल ना रखू अरे मेरा बस चलता ना तो अपना दिल निकाल कर तुझे तौफे में दे देता लेकिन मुसीबत यह है कि दिल मेर मेरे पास एक ही है और अगर वो तुझे दे दिया तो अपनी जिन्दगी की गाड़ी बंद हो जाएगी है ना और फिर हमारी बहन का ख्याल कौन रखेगा अज कि दिन रोना बुरी बात बुरी बात अरे आज के दिन हसोगी तो साल भर अस्ती रहोगी हसो फिर कंजूसी अधो ना या भागवान आया कहा है वह तुम्हारी लड़्ली बहन अरे यार क्या तुमने करे लेके पेट से जन्दम लिया था आतए हमला शुड़ू कर दिया क्या मीतलब तुम्हें असलियत का पता चल जाएगा तो तुम्हारे साथ बंद हो जाएगी अब क्या हुआ क्या हुआ ये पूछो क्या नहीं हुआ अच्छा क्या नहीं हुआ अपनी आखों से देखा है वह गुंड़े के साथ मूर्टर साइटल को चिपक के बैठी थी अच्छा उसकी ये हिमत तुम हिमत हिमत कहते रह जाओ के और वो किसी लुच्चे लफंगी के साथ एक दिन पर हो हाँ उसकी ये हिमत ठीक है कल मैं उसे नहीं छोड़ूंगा कल क्यों आज क्यों नहीं आज उसका जनम दिन है उसका जनम दिन है लेकिन हमारी इज़त का मरन दिन है मैं कहते हूं अब जाकर उसके खबर लो माया तुमने तो हमेशा मुझे समझदारी की बाते सुनाई है और जनम दिन हो तो उसकी सारी गलतिया माव कर दिनी चाहिए मैंने गलता रहा थूसका मैं मेरे लंगते लिए तौफा क्या नजाकत है वाँ वाँ यानि प्यार से दिया हुआ तौफा कितनी नजाकत से कुबूल कर रही है मेरी रानी माया अगर तुम्हारे जैसे नन मिजाज और ठंडे दिल की औरत मेरी जिंदगे में ना आती तो मेरा क्या होता पसंद आई आइस्ता ये कुट्टे का कान नहीं मेरा गाल है गाल थेंक यू कि दूनों बचा बच चॉकलेट खा रहे हैं इसमें कोई जरूर कहरी चाल है माँ तो ये बात है अरे मैं तो उनका खूल पी जाओं चलू उन पिलों को चल कर पूछें कि मेरी इजादेत के बगैर उनको चोकलेट किस नहीं दी चल माल चल चल ऐसी धुलाई करके उनको याद रहे वो देख मा छुपके बैठे हैं के तन कान तो कि दूनों कि दून गाल जी तादी मां अगर तूम दोने ने बादा असर खरी दी है तो पैसे किस ने दी पाइजी, क्या तेरे हैं आप मासुम बच्चे को इस तरह माला जाता है आप के भोता पोती है, कोई जानूर तो नहीं है इन हराम खोरने मेरे कलेजे को चणिक जबसे पूछ रही है, इस चौकलेट कहा से आई है, जब अब नहीं दे रहे हैं? जब तक यह जब नहीं देते, मेरे हाथ रुखने वाले नहीं! महसी रुख जाहे हैं, महसी रुख जाहें! इतना दूम मत कीजिए क्या किया है मेरे इन मासूम बच्चों ने जो आप इतनी बुरी तरह पीट रही है कब से इन दोनों से पूछ रही हूं कि चोकलेट के लिए पैसे किसने दिये कहां से आए पसादे क्यों नहीं इस घर में तो बिना मुझसे पूछे कौनी पिना भी पाप है यह तो आपका जल्म है मांजी पच्ट तुम यह अगरा इस घर में पिर से अपने रिष्टेदारों से पूछ अपनी पत्नी से सीथा यह क्या हो रहा था कुछ नहीं आप उपर चलिए मैं खाना लगाती हूं उमा तुम बताओ क्या हूआ मुझी कुछ नहीं मालूं मुझे बीच में मत खंसी तो आखर यह क्या हो रहा है कोई तुम मुझे बता कि क्या बात है कुछ नहीं है आप ओपर जाईए ना भाइन तुम्हें बताता हूं कि मामला क्या है इन बच्चों को चॉकलेट खाने के लिए पैसे मैंने दिये थे त मता क्यूं नहीं रह between इस लिए कि मैंने मना किया था क्यों तुम्हारे डडर से लुह तुम्हारे ड़र इन मासूं बच्चों से कहा था कर चुप रहें वर्ना तुम उससे पूछ दि कि तुम्हारेOPASas जब भी धका मानदा आता हूँ तो कोई जगणा फसाद ताने सिष्णे के सबार कुछ नहीं तो मैं अब भी कहता हूँ अपने तरीकर बढ़ लो अपनी जबान पे काबू रखो पड़ना एक दिन तुम्हारे शब्दों की चिंगारी से घर जल कर राख हो जाएगा सीथा मुझे मुझे माफ कर दो किसमत के माफी मैंने मैं आज पहली बार तुम पर हाथ उठाया तो क्या हुआ कसम से सीथा मैं अब परिशान हो गया कई बार सोचता हूं हम इस घर से अलग हो जाएगा कभी भूल कर वे इसा खैल दिल में मत लाईएगा यह पाप है आप इस घर के बड़े हैं सब आपके साहरे चल रहा है हम चलेगे तो तो इस घर का क्या होगा आखिर कब तक ऐसे चले मैं बहुत खुश नसीब हूं कि मुझे तुमारी जैसी पत्ती में लिए कितने पोसम कितने सावन कितने सावन भी थे तुम हो वही या और कोई तुम लगने लगे ने कितने जड़कर कितने ओवन कितने ओवन कितने ओवन कितने तुम लिए हर कर मीना ऐसे ही तुम जैसे आज मिले कितने मामसम कितने सावन कितने सावन भी थे कितने गुम जाईसी ठीड में लागे तुम आखके। कितने मामस कितने लागे पोसम पे ले ख तुम युम खलागे हुआ है कि अफ़िए नहीं कि अफ़िए आप हाए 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 तो नदी घंच होगै कर लोग मेश ही आखे तूरजिआ हाऊग़ होगै कितने मौसम, कितने सावन, कितने सावन पे गए निदि गिए बतन के मुबाबिर् क्या भूल और क्या हिचारे कुछ भी नहीं देने आगे दुन्या के सारे नजारे तेरे बदन के मुखाबिल, क्या पूल और क्या सिचारे, कुछ भी नहीं दे आरके, दुनिया के सारे नजार, जन्नत की हस्ती ही क्या तेरा जोचाच मिले, कितने मोसम, कितने सावन, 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 कित सिचता के बच्जी गई, अगर मुझ्स से पूछ और क्यों कहीं गई ? पूछना तो क्या मा तुमें बता कर भी नहीं गई ? कितना आपनां करके गई इस का मतलब यह है कि वह मुझे गिराना चाहती है किराना क्या मा वो तो तुम्हें इस घर से निकालना चाहती है ठके मारके भिकारी बना के अरे कंभख तेरी मा तो है पैदाशी पेट्रोल तु क्यों तीलिया जला जला के उस पर फैक रही है वो अपरी पधी के साथ घुमने कई तो तुम दोलो की नाल में क्यों कील चुव रही है और इस उमर में नई जाएगी तो क्या हमारी उमर में जाएगी तुम चुप रहो हो जी अब मै तो पइदाशी चुपोऊ उंड करो किल मेरी नाल में नहीं खोपड़ी में छुप रही है वो लड़के अपनी सैंडल के एड़ी से मेरे सर में किल ठोक रही है खबरदार अगर बीच में बोले तो जला भी आवाज दिका ली तो हाँ कि मेरे भावी को सब कुछ पता चल गया है और वो मेरी शादी कहीं नहीं करने पर बुरी तरह से तुली हुई है अरे नहीं आशा ऐसा मत करना वरना अमर तो मर जाएगा कैसी बाते करते हो मैं वहां बात तक नहीं कर सकती अगर शादी के लिए इंकार करूंगी तो सुली पर नहीं टांग दी जाओंगी तुम्हें काम क्यूं नहीं करते हैं अपने घरवालों को बोलकर शादी की बात करने के लिए भेश दो ना नहीं आशा मैं अपने घरवालों से बात तो नहीं कर सकता हां मैं तुम्हें अपन क्या हुआ वर आशा की भावी उसकी शादी जबनदस्ती कई और करना चाहती है अच्छा यह तो फर रीट तुम्हारे क्या होगा मेरा कबार ओब न मेंटने नॉAl क्हार में उन न क्या उवा पशा। माजी से बात करूँ ना बाबा ना बाबी तुम्हें कुछ ना कुछ करना होगा बस एक बार आशा से मिल लो प्लीज अमा ये क्या चोरी शुपे देख रही है मुझसे क्या पूछते हो तुम ही जाग के देख लो तुम एमेरी कसम अगर तुम्हें میरासाते में जी दिया तो हमांकी कहांचे हमेशा हमेशा केलिए खत्म मुझत हो जाएक है अगर तुम मुझे जाति हुँ मेरी जिंदेगी और मेरी प्यार की तुम्हें भी ख्याल है तुम वहां जरूरीब मैं वहां आकर क्या करूंगी वह समय तुम्हें वहीं बताऊंगा वरना इस घर के तो दर्वाजे खिलकी परदे सब के कान है यहां तक के हवाओं के भी कान है वहीं पर एकान में बैठके बात करेंगे तुमाना प्लीज यह अमर क्या कहराता है पागल है उठबटांग बगता रहता है मेरे ख्याल से उसकी उमर हो गई है शादी कर देनी चाहिए पर निकला आये उसके इसे पहले की बहुत उंचा उड़े शादी की कैंची से उसके पर कत डाने चाहिए तू बैठ आज बहुत डार्लिंग वाले फोन आ रहे हैं तई तेरा चक्कत नहीं नहीं तो बाभी हुँँ हेलो अरे वापरे नमस्कार हम विप्टा परसाथ यादो देवरियापूर हलो क्या काम है तुम्हें टेलीफून एक्चेन में मैकानिक हो आपका एसकरू टाइट करने आया हूँ हमारा मतलब है कि हमें एक्चेन से ऐसी न्यूज मिली है कि आपका टेलीफून है ना बार बार रांग नंबर बज काल जाए है आओ आप लए आती हो जाए लाए बात तिक्य लगती है कडवी है अमरी चेमर पलाई यह बैठी है को का मिर्फ आ अमर्व कर लिए तदिं gefन डिख सब्सक्राइब केशनद會 किसे एक डेती जा। कोई टेलीपों मुख भ्राब याध डेती है कोई टेलीफोड उलीफोन आपड़ नहीं आपड़ीतिश हैं बहुआ हुत कर लिया वो कैसे आ वोगाबा मैडम कि आपके ठलीफुन के लाइन के लाइन में जबनौती का वायूर के उस मतम निकल के फैक का लली को समझी Allah कुछ Leut कि असर के हैं आद है थ्यूंत प्रियाद में हालो भावी में मैं नैश्नल पर का जाओ ना लौष मेरे मजबूरी को तो यहां सब्सक्राइब तो कुछ था ना करता हूं वह हैं टैसर डिए-घर संफा-पी-ड़, तुम देऊ इए-घर तुम लगैगा अरे आप आज आप इतनी जल्दी क्यों मेरा वक्स से पहले आना तुम्हें अच्छा ही लगा नहीं नहीं कैसी बाते करती हैं आप आया और मुझे अच्छा ना लगे मगर कभी वक्स से पहले आते थे तो फोन कर दिया करते थे मगर कभी-कभी फोन की ये बगएर भी आजाना चाहिए महुल का पता चल जाता है कैसे महुल कर छोड़ो महुल को अब चुकि मैं जल्दी आये गया हूं तो उसना शेयर में बहुत अच्छी पिच्छे लगी चलो से देखने चलते हैं नहीं आज मेरी तबियत ठीक नहीं है ठीक है मैं अगेल ही चले जाता हूं अच्छा इससी बंचन के नहराते हुए कहां जा रही है महारानी महारानी यही है ना तेरी लाइबरी आ जवाब दे क्यों ताप सुं गया या दम उखड गया आज पता चला के कॉलेज और लाइबरी आज मैं नहीं जाओंगी तो अंदर जाती है कि नहीं नहीं क्या जाती है अपकर दिखाती है बहुत देर कर दी उसने मुझे नहीं लगता कि अब वो आएगी ऐसी अशुब बाते मत करो तुम्हारी हिमत के सार ही तो मैं अपनी प्यार की गाड़ी को आगे बढ़ा रहा हूं और अगर तुम भी ऐसा दिल तोड़ने वाली बाते करोगी तो मेरी तो घटिया घड़ी हो जाएगी ना अरे पाग है इसलिए तो मैं उनसे बिना बोले चलियाए हूं अरे मेरी भावी कितनी सुईट हो तुम अभी पांच बज गए वह बेचार जरूर घर में फस गई होगी इसलिए नहीं आ पाई लेकिन भावी भावी उसे कुछ भी करके आना चीए था अब देखो ना मैंने तुमें है अरे अब अभी तक यहीं वेचा है तो फिर आपका किया रहता है क權़ाखा लटक जाओ शब्रकना मेरा मतलब है मैंने सोचता आप ऐस शाह सिलिम देखने गही होंगी वह पिल्म देखने ने किसी ही फिल्म की शू टिंग डेखने था इस Şu पूछ diffic िम कि हैं कुछ अपनी लोग उनकी शूटिंग देखें अच्छा मालू मैंने वहां क्या देखा वैंटिक सीन चल रहा था हिरोईन हिरो में वैसे अगर उस हिरोन को देखो तो घर में बिल्कुल सीधी साधी सीता जैसी शरीफ मगरवां अपने हीरों के साथ ऐसे गुलचर्रे उड़ा रही थी कमाल है वैसे तुम कहा थी मैं मैं किचन में थी अच्छा अच्छा किचन में थी एक बात बता सीता क्या तो मुझसे प्यार करती हो क्यों आपको मेरे प्यार पर शक है नाई सुना है समंदर की गहराई को नापना असान है मगर औरत के दिल की गहराई को नापना मुश्किल है इसलिए जिसने भी कहा गलत कहा औरत के दिल की गहराई को नापना बहुत आसान है मगर उसके लिए आंखे चाहिए और वो आंखे सिर्फ प्यार करने वालों के पास ही होती मैं आपके लिए चाह लेकर आती हूँ आशा ये सब क्या है किसकी चिठी है ये एक बहन तेरे लिए मैं अपनी चान दे सकता हूँ लेकिन अगर किसी ने तेरी बहन को गुमराह करने की कोशिश की तो उसकी चान ले लूगा मैं क्या है ये सब नहीं बहन मैं जानता हूँ तो कोई गलत कदब नहीं उठाएगी अच्छा तुभी बता कौन है वो जिसे तुचाहती है बता अरे बोलना मेरे साथ कॉलेज में पढ़ता है कॉलेज में पढ़ता है माबाप कौन है कांदान कैसा है यह तो मैं नहीं जानती लेकिन उनके पिताजी के नाम थेट धन्राज है क्या थेट धन्राज का लड़का और मेरी मेरी बहन की पसंद अरे मेरे तो प्यार किया तुझे पता नहीं हमारे हांदान में प्यार करना नाम है मेरी शादी को इतने साल हो गया पिर आज तक मैंने अपनी पत्नी से प्यार कैसे कर सकती है कर दूंगा लेकिन तुझे माफ ली करूंगा तुने मेरी नाग कटवा दी अपनी भावी का मूह हमेशा के लिए काला करवा दिया अब अपना काला भयानक मूह लेकर बाहर के से जाएगी अवर्दार जो आज के बाद इस कमरे के बाहर करम रखा तो तेरी टांगे कटवा के में फिट करा दूंगा मैं हाँ अरे अपने आपको समझती क्या है हिला के रख दिया मैंने उसे उसकी यह हिम्मत हिम्मत गई भाड में अब इसका फॉरल खिकानद कर देना चाहिए हाँ मैं आज ही जाकर किसी लड़के से उसकी बाद कर देता हूं तुम फाइनल वाइनल करो जमना दाश्यम्के को लेयाओ जमना दाश्यम्के हाँ मा मा वो बोलों खुसुर फुसुर कर रही है जरूर तेरे खिलाफ को चाल चाल रही होंगी अच्छा चल कर देश में है जो भी काम होगा अब सब मैं कर लूंगी हाँ तुम बस भगवान का ध्यान किया करो और नहीं माजी, मैं तो सीटा को ठोड़ी नसीहत दे रही थी. मां को नसीहत करना नहीं आता क्या? मैं कोई गलत बात नहीं कर रही थी, सीटा के पैर भारी हैं. या? देखा मा, छोटी बाबी ने यह बात पहले तुम्हें नहीं बताई? कितना गयर समझती है तुम्हें यह बात तो ने मुझे क्यों नहीं बताई अरे ऐसी बात अपनी साथ मां से थोड़ी चुपा कर रखते हैं अरे उसे तो सबसे ज्यादा खुश होती है अरे राण अरे अमार अरे तुम्हेरा गला है किसी मिल का भूंगा है कभी ठकता ही नहीं चिलाने से कितना चिलारों सारी दीवारे ही ले लग गई है क्यों चिला रही हो प्रापना का सब्सक्राइब नाम भगवान का बस आगे मत बोलना पिता जी मैं क्यों बोलूं सारी दुनिया बोलती है राच चल रहा है शेतान का किस खुशि में अरे तेरे लाटली भावी बाव बने वाले है मा अरे मुबार्क पावी दोन मेशे एक उंगली पकड़ ना पकड़ो ना लड़का नमबर पांच पूट दस ही चुछाई और देखने में अच्छा रंगोरा और सुखी परिवार और घर में माबाप भाई बहन सबके सुभाव एकदम नरंबोलू श्रिसत्तनाराणिदेव की नहीं चलेगा आगे बढ़ो कोई बात नहीं दूसरा देखिए लड़का नमबर छे उचा कद रंगोरा देखने में बाका सजीला सुखी परिवार लेकिन ये घर आपको नहीं चलेगा लड़का तो शराफत का फूल है लेकिन उसकी मान नफरत का काटा है वो बोलती कमें काती ज्यादा है उसके मुझ से शहद नहीं हमेशा चिंगारिया निकलती है आज तक जो भी लड़की उस घर में बहु बन कर गई वो अपनी सास की महरवानी से कुछी दिनों में भगवान को प्यारी हो गई इसलिए तो कहता हूं कि यह घराना आपकी बच्ची के लायक नहीं है क्यों नहीं है मां से क्याले ना देना लड़का तो अच्छा है न चलेगा अरे क्या जूर्म करती है आप भी नहीं आप जान-बुझ कर अपनी ननन को क्यो महते मुं में धृके लघ्ल नहीं कर सकती है price अपनी ननन को उसी घर में दुलन बना कर भेजूंगी लेकिन मैं ये पाप नहीं कर सकता आपको पाप से क्या लेना दे ना आपको पैसे से प्यार है या पाप से इंसर अजी लानत है जो पाप पर पैसा सबसे बड़ा भगवान है बोलो शी सत्तनारान देव की जय अरे भाई हो गया या अभी तक लड़के का चुनाहीं चल रहा है हा जी हो गया पूछो ना जनदज जी से या लड़का और क्या खांदान चुनाये मैंने अपनी ननन के लिए अचा हां द्सक्ता बोलो शी सत्तनारान देव की आप लोग बैठे मैं अभी चाय लेकर आती हो हां सुनो जरा गर्मा गरम मेरी तरह तैंक यू आमला जमा दिया ना जमनादास जमकेजी अरे ऐसी बुराई की धन्राज खांदान की आपकी पत्नी की मारे खुशी के बाचे खिल गई मतलब मैंने जो कुछ कहा था ठीक उसी अंदाज से कहा ना बिल्कुल उसी तरह से तभी तो आपकी पत्नी ने लपके पकड़ लिया उस खांदान को अरे वह भाई वह इसका मतलब मेरा काम हो गया यह भगवाद तेरा लाख लाख शुक्र है और आपका भी बोलोशी सत्यांड देव की जाए ता शेल पहरा पी कश भी ने कोई बुजग नहीं क्या है क्यों हम नहीं है क्या आप लोग तो है लेकिन आप लोग तो बच्चे भी आब हरा आप जानते ने था लिदी शेल AfD को एक्अ आदा टो विदी लिदा मेरे लिए शादी का रिष्टा लेके आया है इसे भगा दे अमर बेटा वरना तेरी महबत का टायर पंचर हो जाएगा अच्छा अच्छा पिताजी से मिलने आएं आप पिताजी तो साहब मंदिर गया है कोई बात नहीं कोई बात नहीं मैं तो दो चार दिन तक इंतजार कर सकता हूं कोई बात नहीं सिग्रेट पिएंगे जी नहीं मैं सिग्रेट नहीं पीता अजी साब पीता तो मैं भी नहीं था मगर क्या करूं इस कंबक चरस और गांजे से पीचा छोड़ाने के लिए पीता था अरे साब लोग मुझे गांजे की चिमनी कहते थे चिमनी तारा शहर मेरे छोड़े में धुए से मधोश रहता था ता अलाचिपकू और चरस में मनें शराब से पीचा शोड़ाने के लिए याने आप शराब भी पीते थे पीता था अजी लोग बोतलो में पीते हैं मैं बाल्टियां भर भर के पीता था लेकिन सहाब शराब भी मैंने कोठे और मुझे नहीं से पीचा छुड़ाने के लिए शुरू की थी आइन अब फर यार यार बैटमेंट अजी साब जाते तो वह जो लॉट के आते हैं हम तो बीस बीस पचीस पचीस इन महिना पर वहीं पढ़ रहते थे तो अब पैसे खताम हो जाते थे लॉट आते थे तो इतने सारे पैसे तुम लाटे कहां से थे चोरी करता था ना तो आप चोरी भी करते थे लेकिन अब तो वह भी नहीं कर सकता अचा अब आप शरीफ हो गया इसलिए अश्य की तईती शरावत किया ना अब लोगों का दिवाला निकल गया ना तंदा किया उसमें घाटा आदा इंकम डेक्स ले गया क्या बताऊं साब पानी पीने के लिए ग्लास भी नहीं बचाए घर में है कमाल है लेकिन यह सब सारा यह जो फर्नीचर वगरा है वो यह का यह सब भीक मांगा हुआ हो बाके सब गिर भी पड़ा है अब आप ही बताये साब ऐसे घटिया घर में और होपलेस घराने में आप अपनी लड़की अपनी चोटी बहन की शादी के सिलसले में आपसे कुछ बाते करने आया था अरे तो फिर नहीं नाम भगवान का तो खड़ा करा क्या मूँ देख रहा है जा तेरी मां को बोला कला मर गया रहे नाम भगवान का नहीं इसने कुछ और का था नहीं लाखों का नुक्सार पर मे अब जो भी लड़की तो मिरे लिए पसंद करेगी उसे कुछ तो लेगी पूरे साड़े साथ लूंगी साड़े साथ और तेरे ये साथ लाख के बैरर चेक को एक फोकट या फोकट में लजाना चाहता है कौन है वह वह करका अपनी भिकारन बहन को मेरी बीभी बना कर तुम और रावपने पर और We अजन हो जो आज़ा एंगर ने दो जूसे नहीं है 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 अरे अरे बहु यह क्या कदी है घर के मालकिन होते हुए पानी का घड़ा ले जा रही है जो बीटी चाह तो मैं यह रिष्टा पक्का समझू हाँ तो बाची का इसका मतलब है शुबशुबन है जब हमारी सगाई होई थे न तो आजसे ही कोई बाची का था अच्छा काश मैंने वचीन सुनी न होती है यह मिरा मतलब है जब ही अपना परिवार इतना सुखी है अंसा खेलता है और तुम इतनी नरम मिजज हो है न शाम्लाल जी आप तो बहुत ही भागेशाली है यह बहुत आप बड़ा बेटा राम है जी नमस्ते नमस्ते जी राम इन नहीं पहले दिन तो तकल्फ जरूरी होता है उसके बाद तकली शुरू होती है माया पेरी मानो तो इस शादी का खायल अपने दिल से निकाल दो आशा को उस घर में देना हमारे बसकी बात लिए उन लोग जहेस बहुत जादा मांग रहे हैं तो क्या हुआ जितना मांग रह लेकिन इस बला को सर से ताल दो देखंब जी मैं फिर कहती हूँ आशा की शादी होगी तो उसी लड़के से होगी माया तुम ख़ोड़ने की मुझे धंकी दे रहो अजी सुनते हो चिए तुम्हारे मूं में जबान नहीं अरे हिला तो सही कुछ बोला तो सही तुम क्या बोलोगे मैं यह जबरदस्ती की शादी बर्दाश्ट नहीं करूंगा जाहे खांदान की नाग कटे या मा को पुरा लगे मुझे किसी की परवा नहीं है अमर यह क्या बतमीजी है अपने मतलब के लिए बढ़ां का अदब लिह कि अध़ा सब कुछ भूरें और मां को इस तरह जड़कर जाब दिया जाता है लेकिन भावी तुम कैझे कर मांग लेटा हूं माफ कर दे आ है अब्य तुम्हारे कहने पर मैंने माफी तो मांगण ली कि शादी नहीं करूंगा देखिए आप उजर्गों के बिच बोलना या अपनी राई देना है तो बत्तवीजी लेकिन जब घर में आग लग रही हो तो वुझाना सबका फस्थ बन जाता है कि मेरी aniंती जब वो उस लड़के से शादी नहीं करना चाता है है धबर्दसी क्यों की जाये है कि अगर अगर जबर्दसी नहां की जाए तो सबहतर रहेगा कि ए एक बात मेरी समझ में नहीं आथि मा के यज शादी के लिए तुम राजी हो पिता जी दूत दूना मार बाव ही राजी नहीं अपने दिल की बात होती हैा हो सकता है कि दिल में कुछ और बात हो जब कोई तुम्हारा वारा ही नहीं दे रहा है तो तुम मुझे भूल जाओ भूल जाओं हाँ या तो मुझे भूल सकती हो हाँ मैंने तो तुम्हें भूलाने की प्रैट्टेस भी शुरू कर दी है क्या बखवास कर रही हो हाँ मैं अपने खांदान की इज़त के लिए अपना प्यार नारियल की तरह तोड़ सकती हूं मेरे भेईया ने मेरी शादी एक बहुत नालाइक लड़के के साथ तैय कर दी है जो सिग्रेट के कश ले लेकर उनके मूँपर फूक रहा था सिग्रेट का कश हाँ उसने चरस छोड़ने के लिए चिग्रेट शुरू की थी और चरस से पहले वह बाल्टी भर भर के शराब पीता था यह कहानी तो सुनी हुई लगती है जरूर सुनी होगी वो तो कोठे फर भी जाता था परसो मुझ्रे में गुजार दिये उनकी कंपनी का दिवाला निकल गया और इंकम टेक्स रेड मारकर साब कुछ ले गई आशा की बच्ची यह कहानी तुमने कहां से सुनी मेरे भाईया न बाईये तो मा bride लенकी घुच मुझे माफ करदे है क्यों शर्म आत्का क्यों लाएम घ्रम आ बढ़ा आए इस कल शादी के लिए इसनी-वन बेश्वान लेकर मुसह राए ताम शरम नहीं आ रही ती आएम तबी तो राद बर सोया नहीं इतनी मै गाले ही मैंने अपने आपको मालूम है मैंने का कि अभे नालाइक अमर आरे जिस मा के पैरों के नीचे स्वर्ग होता है तो उस मा से जबाई लानाता है पस तारी राज जमीन पर नाक रगड़ता रहा देखो लो मेरी नाक भी छिल गई है मा ए मा मुझे तेरा फैसला मन्जूर है अंसा फैसला अब वही शादी वाला शाच मेरा लाजना मेरा मुन्ना मेरा बेटा अरे बेटी सुन्ति हो अमर्त आप आप अरी हूं मा सुलात ले हाँ मा पर एक आ पात समझ में नहीं आई एक रात में अमर पे किसी ने जादू कर दिया जो अचानक शादी केलिए राजी हो गया भाई मुझे तो इसमें कोई तो गहरी चाल लगती है हो अरे चाल गई भाड में मेरी बाद मानकर अमर शादी कर रहा है मेरा मतलब निकल बाकी का हमने क्या लेना देना है यह क्या मर कल तक तो बिलकुल आग बना हुआ था आज बरफ बन गया अरे भावी जब असलियत का पता चलेगा तो तुम भी चौक जाओगी यह जो शामलाल जी आयते ना वहीं तो आशा के बड़े भाई है यह फिर मैंने खामका उनको जुड़ बोलकर अपनी कमपनी को दिवालियां बताकर उनकी घड़ियां घड़िकर राली अपने को ज्यादा मायनत भी नहीं करनी पड़ी अपना चक्कर भी चल गया और घरवालों का दिल भी रह गया यह तो वाक्य बहुत अच्छा हुआ और हाँ घर के बड़ों को एक भू मिल गई और तुम्हें एक नासी और यह गुलाम तो तुम्हारी खिदमत में पहले हाजिर है अब तो तुम्हारी चांदी है दुल हे राजा की सूरत देखो बस एक जरा धुम की कसर है तया दुलहन है या लिली घोड़ी लगा में कहीं तर उधर है बाबा दुलहा है कैसा नरीडा देखो रे कहीं साथ खाएगा अपनी दुलहन का चहरा चुपाओ अपनी दुलहन का चहरा चुपाओ अवार दुलहा आप जाएगा तो तुझे राजा की सूरत देखो बस एक जरा धुम की कसर है तया दुलहन है या लिली घोड़ी लगा में कहीं इधर उधर है देखो क्या बैगन साथी मिला दिखने में एकदम बुठू मैंने भी सोचा था क्या क्या मगर फूटे तरम है कट्टू खुला घुमना तो देखा कट्टू ओड़े हुए लाल चुनर है दुले राचा की दुले राचा की दुले राचा की सूरत देखो बस एक जरा धुम कसर है तया दुलहन है या लिली घोड़ी लगा में कहीं इधर उधर है क्यों क्योंना तर out डिली लडेखो घ्रेखो कामाल है भावी उट मैं तुम्हें नीचे डूंड रहा हूं और तुम्हें आखेली ही बैठीओ ता कि नहीं है चलो से ज़िते ही deixar ना सब्सक्राइब मेरे बाश्ट पतिया नैंना तुम्हें सिंहीं तुम्हें तुम्हें ह faithful uh एक मिनिट वाह क्या पोज है रेड़ी वान तूट तूट तरी कि मैं इसमें फिल्लम डालना भूल गया एक मिनिटा मैं अभी रोल बरके आता हूं कि मुझे तंग मत करो अरे तंग करने के तो अब यसलीज ना है और सबसे ज़्यादा तो वो तंग करेगा जो आने वाला है आए कि तूअ है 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 नुड्यार तुकाह तुकाह तुरूरूरू झाल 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 कि रुणा तुणा तुणूस। दो हुआ डरो झाल तुण। पाण। खाल। नूर जहाँ, तू कह, तू कह, में यहाँ तू मिरा रू हों। दिल कर से दू हूई, र intent on the way, चल मैं तू kitty 너, यहाँ Hehehe आप खब अप महरा दुंटा याध तू मिर भू दिलन झूर हो लान पूर हो लान पूर डूह आप खब खब Ha, ha, ba! Ha, ha, ba! खुन्चा दहन, शीशा बदन, होटो में सागा छुपा इसमे रहो, तुझे रहो, युलूई जाए मेरा तुझा दहन, शीशा बदन, होटो में सागा छुपा तुझे रहो, तुझे रहो, तुझे रही, दिल तुझे चाहे मेरा पाल, लूर जहां, तू का में यहां, तू मेरा लू दिल के शुरूर होना ना दूर, होना ना दूर, जले जले जाहाँ हापा, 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 हापा हापा अगर चूमलू क्या हले होगा मेरा सुरन मेरी मेरी तो हाय मुझे का मशा तेरा बधन अगर चूमलू क्या हले होगा मेरा हrabme हrabme नूर जाहा तूमक का कर्का कर्का जब करें चली अ disregard कर्का करें पले डिल थे मैं गुज अच्छ राख 누ानीर ऑर हकार करा कुज मुझा सता है हुआ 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 हु मैं छोड़ूंगा अरे राम भाबु आप भाबु तुमसे भी कुछ निका उसके नहीं पिताजी इसमें ताजुद की क्या बात है पिताजी भाईया और भाभी में कुछ खिस्पिठ हो गई होगी और ये महरानी दुनिया आती है इनकी बला से और जाती है इन्की जूटी पैसे कौन साम निकल रहे है गुद मॉर्निंग यह यह कौन सी जगा है यह मेरा घर है मैया कैसे आया मैं तुम्हें यहां लाई हूँ एक होटल के बाहर शराब के नशे में धुद पड़े होई थे शायद लोगों ने बाहर उठाकर फेग दिया यह तो अच्छा हुआ कि वहां से मैं गुजर रही थी और तुम्हें यहां लेहाई लगता है तुमने जिन्दगी में पहली बाशराब भी है जो अब तक तुम्हारा सरदुख्रा है एक काम करो चाय पीलो चल्दी से नहां दोकर तयार हो जाओ मैं तुम्हें घर छोड़ाती है घर मैं अब उस घर में वापस जाना नहीं चाहता कैसी बाती कर रहे हो तुम्हारा नशा उत्रा नहीं अब तक नशा तो सारी जिन्दगी था मुझे छूटी खुशियों का नशा जो आज उत्रा है वो घर तो मकारी और बैमानी का एक स्टेज है जहां लोग अपने चेहरे पे धोकेवाजी का मेकप करके शराफत की आदाकारी करते हुए फरेब देते हैं मैं ना तो उस घर में कभी जाना चाहता हूं और ना यह किसी की सूरत इतना चाहता हूं लेकिन ऐसे कैसे जिंदगी गुजरेगी जिंदगी की अपरवा भी किसको है मेरे लिए तो बस अब एकी रास्ता बचा है और वो है मौत यह क्या बेहुदा बात हुई बिला वज़ा जान दे दोगे हां तो क्या हुआ मेरी मौज से किसी को क्या फर्क पढ़ने वाला है लगता है कोई गहरा सत्मा पहुंचा है इने इस वक्त अगर मैंने सहरा ना दिया तो यह कुछ भी कर बैठेंगे यह तुमने कैसे सोच लिया कि किसी को फर्क नहीं पढ़ेगा बहुतों को पढ़ेगा मुझे पढ़ेगा एक कश्टी अगर तूट जाती है तो आदमी हार के अपने आपको मौजों के हावाले नहीं करता बल्कि कोशिश करके खुद इनके के सहरे किनारे पहुंचाता है लेकिन अब मेरा कौन सहरा है मैं हू तुम्हारा सहरा मुझे खुशी होगी तुम्हारी खुश्यों को देखकर तुम जब तक चाहो मेरे मेहमान बनकर यहां रह सकते हो लेकिन कसम खाओ कि भूल कर भी खुदकुशी की बात अपनी जुबान पर कभी नहीं लाओगे इपा बेटी हामा हॉस्पिटल से डॉक्तर साइए हैं उन्हें बैठाओ मैं आभी आती हूँ तुम चल्दी से तयार हो जाओ मैं आती हूँ कि कि आपके कहने के अनुसार शो के सारी तायारें पूरी हो चुकी है और यह रही शो की बागी डिकते बहुत-बहुत धन्यवाद अच्छा जी अब हम लोग चाहिए कि तीपा जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कि अब चलता हूं ऐसे नहीं जाने से पहले तुम्हें टिकेट खरीदा होगा इस बात की टिकेट जिस हॉस्पिटल में मैं काम करती हूं वहां अंधे बच्चों के लिए वाट बनाना है उसी के लिए डॉक्टर्स ने मेरे डांस का एक चारटी शो रखा है उसी की टिकेट बेचनी तो फेर यह सारी टिक्टे मुझे देदो तारी हुँ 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 पेच दूँगा आज घर जल्दी आ जाना क्यों कि आज मेरा करवा चौद कवरत है अच्छा हर सुहागन रात को चांद देखने के बाद अपने पती की आर्थी उतारती है और तभी कुछ खा सकती है और अगर तुम देर से आए तो भूक ही रह जाओंगी ओ तो मुसिबत हो जाएगी एक का बइस से तुम दिन में मुझे बटा गर रखना शाम को मेरी पूजा करना रात को खाने में मुझे खा जाए जाना टौब n नखरे मत कर, आज करवाच हो थे, मंदर जाना है, देर हो रही है, क्या है, क्या है, साथ चलना है क्या, चलो, अरे भागवान, अगर भूग बर्दाश नहीं होती, तो किस ने कहा था के करवाचोथ का प्रत रखो, तुम चुप रहो जी, यह भूग के मारे पुरा हाल हो रहा है, और तुम्हें मजाग सुझ रहा है, इस चान भी तो नहीं निकलता, वे नाम भागवान का, प्रत रखना क मा मुली इंसान का, मा, मुझे चक्कर आ रहा है, चराम तो आती नहीं, चक्कर आ रहे हैं, क्या कहा है, यह कर रहा था कि मान लो, आज चान नहीं निकला, तो फिर कल शाम तक भूग रहना पड़ेगा, मा, शुब बोला जी, ऐसी गंदी बात मुझे क्यों निकलते हो, मेरे म आज के दिन सुहा कनवरत रखती है, कि अन से बले ही पेट खाली रहे, अगर सिंदुर से मांग, कभी काली न रहे, पड़े के साय में जिंदा रहे, और उसे के गोद में, मुस्कुराती हुए इस अंसार से चली जए, आज, आज तेरी इस पेटी के सुहा का रख वाला नही याय मा, अगर मेरी तपस्या सची ही, तो आज तुम मेरे पती के दर्शिन करा के रहेगी, बर नहीं मैं यही तेरी जोकट पर सर पटक पटक के जान दे दूगी, क्योंकि ये मेरे पतिवरता धर्म का अपमान होगा, तेरी इस पेटी की आन का अपमान होगा, मतलब, मतलब आप दोगा ढी चौटा क्या होगेट 이까요? चौना क्या होगेट IT क्या होगे, उ kategoryャ, उ? चौना देख, जब तक मेरे मुराद पूरी नहीं होती, तब तक मैं यहां से नहीं हटूंगी, तुझ जा. मुझे विश्वास्ता की, दुर्गमा मेरी प्रात्ना ज़रूर सिवकार करेंगी, और आप मुझे ज़रूर मिलेंगे. यह लीजे परशाग. इसमें थोड़ा जहर में मिला दो, बेहतर रहेगा. यह आप, यह आप कैसी बाते कर रहे हैं? चलिए, घर चलिए. घर? कैसा घर? मेरा कोई घर नहीं है, और जिसे तुम घर कहती हो, वो घर नहीं नर्क है, नर्क. यह क्या हो गया आपको? अपनी ही घर को नर्क कह रहे हैं, जहां हर कोई आपसे प्यार करता है. पता है, पिताजी कितने परेशान है, और मैंने तो एक बल के लिए भी निगाय नहीं हटाई. भगवान से प्रात्ना करती रही. प्रभु, तेरे भगवान को वापिस ले आना यह ध्रोंग भात पुराने हो गए अब मिटी पे सोने का पानी जो तुमने चड़ा रखा ता वो अब उतर चुका है. अपना यह से? नहीं, चलिए, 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 चलिए ना घर सब इंतिजार कर रहे हैं, चलिए, सुनिए, सुनिए. पियार शुटे को भी आए, साथ अपना, संग संग रहे सको मेरा सजना पहला है यहां चाहां पहलिए यह उपर के मकान का सब देखिए तो हाँ बारी आंखों का पुछा तुमारी आंकों का कोई भरोसा है पिछले साल पाड़ी से आतीवी मोटर साइकल के तो चांद समझ के बड़ तोड़ दिया था अरे गंगा जल्दी तो पूजा का सामा लेया ना भाईवी जल्द से खाना लगा दो हाँ जल्दी कर दो जल्दी कर दो ए तीन बार घुमाते हैं एक ही बार पर कम चला रही हो अच्छा बाबा एक दो तीन पूजा करके भगवान पैसान कर रहे हैं लोग तुने अभी तक मेरे आरती नहीं उतारी और खाने बैट गई मैंने तुआ फोटो के आरती उटा ली तभी आई हूं खाने यह मेरा अपमान है अरो इसकी सदा जरूर मिलेगी आज मैं तुझे जबर्दस्ती खीच के ले जाओंगा और ऐसा मदा चखाऊंगा कि अगले करवा चोट तक तेरे हाथ फड़ फड़ाते सुखे पत्ती की तरह हिलते रहेंगे अगर आज यह मेरे साथ नहीं आई तो मैं क्या करेगा दूसरी शादी कर लूँगा क्या जुल्म करती हो भागवान क्या करती हो तुम्हेरा दामाद है आज करवा चाओ थे कम आज के दिन तो उसको मान दो विटा के एक नवाला खाना तो कहला हो तुम जो प्रहाजी मेरा सीर फिरा हुआ है किसको कितनी इज़त देनी चाहिए मैं अच्छी तरह से जानती हू मैं तुमसे इज़त का पाठ नहीं सिखना चाहती हूँ भावी भावी चलो भावी जली से तैयार हो जाओ शो देखने जाना है क्यों आशा है हाँ नहीं आज मेरी तब यह ठीक नहीं है तुम लोग जाओ अरे लोग कमाल करती है अरे इतने प्यार से मैं तीन टिक्टे लाय प्यार हूं और तुम कह रही है कि हम दोनों चले जाए बिल्कुल नहीं जाएंगे तो तीनों जाएंगे वरना कोई नहीं जागा क्यों आशा क्यों आशा अब आपको भावान के लिए मुझे अकेला चोड़ दो तुम्हें तुम्हारे भगवान की कसम जिसकी तुम सुबा से लेकर शाम तब पुजा करती ओ अब तुम इंकर करी नहीं सकती मेरी अच्छी भावी मेरी प्यारी भावी ने आशब तो यह रहे हैं पूरे पचास हजार रुपए तुम्हारे शो के बचे हुए टिकेट्स बिग गए मुझे पता है तुमने अपने जान पैचान वालों को टिकेट्स मुफ में बांड पुए और यह रुपए अपनी जेब से दे रहे हैं ऐसा क्यों किया तुम कि दिल की खुशी के लिए अब क्या कहूं मेरे पास तुम्हारी इन बातों का जवाब ही नहीं है हुआ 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 तुम्हारी आई कि दिल में तडब नस नस में चुबर जनजाल मेरा क्या पूछे सूरत मेरी देख सखिर अगहाल मेरा क्या पूछे किसी से जग प्यार हुआ फिर क्या हुआ किसी से जग प्यार हुआ यू लगता कोई कंदा जिकल के पार हुआ किसी से जग प्यार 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 हुआ आहा हा! आहा! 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 उसका भी क्या दोशकि में हो ऐसी ही खटी मीठी साथ बरत का भुट्धा भी देख बजाए जीती मर गई शहर का ये रंग हुआ शहर का ये रंग हुआ शहर का ये रंग हुआ मैं जितर जान की खड़ता रंग हुआ मैं जितर जान की खड़ता रंग हुआ मैं जितर जान की खड़ता रंग हुआ सब्साय करियू जीना लाख चलू, पुर्बात करूँ एक सची गुली, अरे जुन के सकी फिर तू भी मुझे, चाहे तहले, अकल खिक कची हो तो हो ही, देखना क्या कर गई मैं, जिसको देख के जीना उसी पे मर गई मैं, लुट गई हो तो ही, मैं जुना आजी के आज़ों कर गई मैं, देखना क्या कर गई मैं, देखना क्या कर गई मैं, जिसको देख के जीना उसी पे मर गई मैं, जशको देख के जीना उसी पे मर गई मैं, जिसको देख के जीना उसी पे मर गई मैं, आहर हो गई, यारी ओ नवर गई, विसस्तरयओ पर गई बचाया ने बहुत बचाया ने धैरा तो कहा से आ रहे हैं महाराणियों अमरों राशे के साथ पिच्छर गई थी अगर तुछे कुछ हो जाता तो बिरादरी में तो मुँ मेरा कला होता ना लोग कहते सास ने बहु का ध्यानी ने रखा और इस चिप क्यों है बूलती क्यों नहीं माजी तीता दीदी को हम दोने जबर्दस से ले गए थे यह अपनी मर्जी से नहीं चली थी इस घर में मेरे मर क्यों इस घर में सच बोलने को दो दो कथे कि अब्धी सी बहाला निकली नहीं चाल कीॐं कि करो और से बात है माँ अभी इसकरिसाते आप माफी कशार क्या है मेरा है आ जैसे हम toi माजी दुबारा मुझ पर छड़ी वड़ी मत उठाना मैं आपकी इज़त करती हूँ इसका मतलब यह नहीं कि आपकी मुफ्त में गालिया और छड़ियों की मार खाऊ वही नाम भगवान का तुम क्यों प्रहा आज तुने मेरे छड़ी तोड़ी और मैं तुझे आज है इस घर से निकालती हूं निकल निकल इस घर से माँ इस घर से कोई नहीं जाएगा इस पर हम सारा घर बरबादी की किनारे पर आप पहुचाएं फिर भी तुम्हारी आखें नहीं खुल रही है मैं तो कहता हूं कि सारे फसाद की जड़िये हैं हमार यह क्या लगा रख है तुम दोनों ने मैं मना करती जा रही हूं कोई सुनता नहीं तुम दोनों की इतनी हिमत बढ़ है कि मां को जवाब दे रहे हो उन्हें आंखें दिका रहे हो उनसे जग्रा कर रहे हो चलो माफी मांगो उनसे मगर भावी हमारी गल्ती क्या मैं कुछ नहीं सुनना चाहती माफी मांगो ठीक है तुम कहा रही हो ता मां हमें माफ कर दो माफी नहीं टोफी नहीं हम आमार मैं के दिंद कोशिष करे हैं हों। तो मेरी कोशिशों को नाख कम करते रहते हो है मैरी महनत पानी क्यों फेरते रहते हो मावी तुम्हारी मैनत से घर नहीं बचने वाला अब यह मामला बहुत आगे बढ़ चुका जिन्होंने कोशिश करके लगाम हाथ में पके नीचे वो तो 24 घंटा रहे नाम भगवान का रहे नाम भगवान का लेते रहते अगर पहले शक्ति प्रत्ते और इन लोगों को इतनी जूटने ने तो यह घर यह घर बी इंसानों के रहने लाइक हो जाथा कि कैसे लगे यह फूल यह सब क्या है राम तुमने इस अंधेरे दिल में जो दिया चलाया है उसके बदले में जिन्दीगे पर तुम्हाई राओं में फूल भी करता रहूं तो भी कम है लेकिन यह सब किसलिए है चरम दिन मुबारक हो दीपा क्वुदा है क्या है तो में के से पता चुला है और तुमने तुमने हमें नया जनम दिन भूल जाएंगे लिए आपिसे पता लगाई लिया काम अब आप सिए इससी बात कंभी इतनी कीमति और भी तोभी कि ई बल्की तोफ़ा देने मौले की नीयद देखे जाती तो लो अच्छा तुम चलता हूं और हाँ तुम तुम शाम को तयार है ना क्यों बाटी है हमारी तरफ से पेटी राम की ये हरकते मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही है सम्हल के रहना बेटे तुम चिंता मत करो मा दरसल राम के दिल में कहरी चोट लगी है अगर मैं इसे सहरा न देती तो शायद ये खुदकुशी कर लेता या शराब पी पी कर अपनी जान देता थोड़ा सा वक्त लगेगा मा लेकिन ये मेरे ही लाट से ठीक होगा नबस्तिय धन राज जी अरे आईये जमना राज जी आये श्री सत्न नारण देव की जाए कैसाना हुगा उंमा बैटी के लिए लिफाफा लाया हुगा जि उसके पती ने उसके लिए बेजा बोलो क्या भळाः आउへ और भाटी किया भात है पिता जी तुमाना भाफा हुगा तिफाफा क्या बोसूंद रो लग क्यों रहीत ललो ललो दूसरी शादी निखाटी पर जमाए यह नहींद यानि की लग मेरेज हार में मदद्स जरूर कर रही हूं जैङ सभी इस आपाद कर डूसरी जगा पर जमाना ये तो मेरा काम है नहीं तो मेरे को कमिशन को देगा बोलो स्री सत्यना इंदेव कीजाए अरे सतेना सो तेरा जमाना उचारना मेरी सिंदगी तबाह कर दी मा अरे क्या बात है रो क्यों रही है ये क्या है शादी का कार्ट किसका ललो दूसरी शादी कर रहा है हाँ ललो दूसरी शादी कर रहा है मेरे बेटी की जिंदगी खलाप जरके अरे मैं तो उसका मंजब जला दोगी उसके मुँपर तेजा आप जालूगी क्या समझ रखा चल आप चलते हो या नहीं मैं वो मैं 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 रहे नाम भगवान का मैं बैच जाओ तुम्हे काम करोगे युकुर्जी अपने घर ले जाओ तुम्हारी अपनी पत्नी होते हुए तुम दूसरी शादी नहीं कर सकते ऐसी बीबी क्या जो अपने पती की नहीं हो सके इन्होंने मुझे सब कुछ बता दिया है मैं अपनी मर्दी से यह शादी कर रही हूं सुन लिया ना चलो जाओ अब अलता मत काओ जी आखिर मैं तुम्हारी पत्नी हूँ पत्नी और तू उमा पत्नी तो वह होती है जो पती के सुख दुख में साथ दें अपने पती के घर को स्वर्ग बनाएं उमा औरत के काम से ही घर में बरकत आती है जब वह जाडू लगाती है तो आने वाली मुसीबते जाडू के तिनकों से टक्रा कर वापस चली जाती है जब वह चूला जलाती है तो ईशवर के नजर में वह तपस्या का चिराग माना जाता है और ईशवर उसी घर में सुख की रोशनी भी खेरते हैं जब वह कपड़ें दूती है तो उन कपड़ों के साथ साथ उसकी तकदिर का मैल भी धुलकर साफ हो जाता है आवरत कहने को तो घर का काम करती है लकिन असलियत में अपना धरम निभाती है अपने हातों से अपनी तकदिर अपना मुकदर सवारती है और एक तू है तू जो अपना पती छोड़कर अपने मा के गोद में पुड़ी है ठीक है ठीक है मैं तुझे देखनूंगी चल बेजी नहीं मा तुम जाओ क्या मतलब मैं इनके साथ अपने घर जाओंगी लगता है यहां आकर तो पागल हो गई है यहां आकर ही तो मुझे अकल आई है अगर जूटी अकर में घर बैठी रहती तो यह दूसरे शादी कर लेते तो फिर जा जहनम में मार भीकारी के साथ मैं तुम्हे काम करो तुम्हा आगे निकल जाओ मैं इन लोगों को समझा क्या आता हूने तो यह बाद में घड़बड करेंगे जाओ अच यह लेना और यह अपने नाटा कंपनी में बाट देना और उनको कहना घर जाके सोजाओ हां सबको सुला देता हूं बोलो सिसके नारायन देवाजी जाए अलो पिता जी मैं लल्लू बोल रहा हूं हां बोल बिटा क्या आइडिया बता है आपने तीर बिल्कुल निशाने पर जाके बैठा अच्छा और और उमा उमा मेरे सदा गई च्या बात करता और शांता माजी रहे गहां की जख्मी शेर्नी की तरह च्छाती पकड़ के रहेगी रहे ना मभवान का अच्छा वो कांटेवली शेर्नी आरी फोन रख दे आओ कांटा ने वह में शांता हुँद है यह तुम्हारी आख में मगरमच की आंसू क्या का नहीं में मतलब है मैं आंसू आंसू नहीं तो क्या फीचर होगा मेरे लाजली बैटी अपने सब्सराच चले गए हो मतलब शैतानों की टीम आधी होगी है नहीं मेरा मतलब है कि बहुत दिनों बाद अकल आई उसको काफी दिन गुजार लिया उसने इस घर में अगर पहले चली गई होती तब तक दो वच्चों की माँ बन चुकी होती कैसे उल्टी सीधी बाती करते हो जी अब मेला क्या होगा मेरे देख भाल कोट करेगा आँकों पर चश्मा लगा हुआ है और अकल की अंधी हो इस घर में तीन तीन बहुएं और जिसकी तीन बहुएं होती है वह आदी दुनिया की मालकीन होती है अभी रोना धुना बंद करो चेर का डिजाइन ठीक करो रोते ल अंसु बजो चल चल इतने सारी आंसु निकल कहां से रहें आंकों में लगा हुआ है क्या मेरे लिए कप चाहिए लागश्मा तुनिये अरे यहार तो जाना पर चैन लगता है याद आया सिता भावी का है ना तुमारे पस कैसे है यहार उन्होंने ही मुझे तौफे की तौर हार पर दिया है अच्छा आप एक काम कीजिए ना इस हार को बेचकर एक फोटो स्टूडियो खोल लीजिए और एक छूटा सा घर ले लीजिए आओ बैठो देखो मा पहले बात तो यह है कि यहार बेचकर फोटो स्टूडियो तो दूर की बात रही हम मकान भी नहीं खरीच सकते हैं दूसरी बात यह कि किसी का दिया हुआ तोफा भगवान के प्रशाद के बराबर होता है और प्रशाद को इंसान बेचा नहीं करते हैं है ना तीसर पहना करो इससे पती खुश होता है और पत्नी भी खुब्सूरत लगती है अरे कांता कांता यह दादीमा को देख किस गुब्बारी कितरे मुफलाई बेठी है जब से उमा भुअ क्या चली गई इनकी कववाली की ती मुझ चूट गई अच्छा कांता दादीमा सुबह सुबह कैसी चिल लाती है यह बतातो बताओं यह बता बड़ी बहू और यह चोड़ी बहू कहां मर्दी सब की सब मेरी तो भूप के मारे जान निकली जा रही है और इन हराम खोरों ने अभी तक नश्टा नहीं लगाया आपकशी मेरी सब्सक्रादी क्यों आप मेरे बच्चों के पीछी इस तरह हाथ ओके बड़ी हुई हैं यह बच्चे हैं यह शैतान के पिले हैं जिनको तुने जर्म दिया है यह हराम खोर मेरा मज़ा खुडाते मेरे नकल करते हैं इन दोनों को तुने ही सिखाया है नहीं माजी बच्चे मासुम होते हैं उनको कोई क्या सिखाएगा अरे बहु तो इसे नहीं जानती पहले मेरे बेटे को खा गई और आप इन बच्चों को मेरे खिलाफ सिखा सिखा कर मुझे टीवी लगाना चाहती है मुझे मा जाना चाहती है बस कीजिए माजी बस कीजिए हर बात की एक हद होती है तुबे शाम आपके ये ताने सुन सुन कर जहर का गोट पीकर जी रही हूं सिर्फ इन बच्चों की खाते वरना कपके खुदकुशी करके मर गई होती अरे तू क्या खुदकुशी करेगी हजारों को मारका मरने वाले धैं इससे पहले कि तू अपने जहर से मुझे डस ले निकल जाए इस घर से मुझे नहीं जाए तू आज से रहे ये नालायक बच्चे क्या करती हो भागवान बच्चों को घर से बादने का रही हो तुम बीच में मत बोलो जी आज इस घर में यह रहेगी या मैं रहूंगी लानत ऐसी जिस्दकी पर मौत भी नहीं आती मुझको मेरा रह नाम भगवान का ठीक है माजी आज आज आपके ये भी तमना पूरी हो जाए घंगादी ये क्या करें हो पागल हो गया हो इन माजी फुट पाथ पर नहीं ये लोग इस हवेले में रहेंगी क्योंकि ये इस घर के सदस हैं हाँ इनका भी इस घर पर इस जाएदार पर और उनकी तरप पुरा हक है और ये हक इन मासमों को मिलना ही चाहिए आज भूंगत में रहने वाली सीता की मुँ में जबान आ गई हक की बाद करने लगी चल चल तो बेनी गली इस घर से माजी अमर अंदर मत जाओ क्यों क्या हुआ माजी बड़ी दिदी छोटी दिदी सब को घर से निकाल रहे है और पिता जी क्या कर रहे हैं वो बिचारे मजबूर हो कर टेल रहे हुआ हाई डाड हाँ बेशरम बेहया तेरी इतनी हिमत ये सिग्रेट पीके बाप के मुझ में भूग रहे अभी अपने हिमत देखी कहा है बाबुजी अभी तो हर रोज में आपके सामने बैठकर शराब प्यूँगा दुनिया बरके जुवारियों को घर में लाकर हर रोज चुवा खिलूँगा इस घर को गिर्वी रखवा दूँगा और जब भी कभी तवियत खबराएगी तो किसी मुन्नी बाई के कोठे पर जाकर अपना दिल पहलाऊंगा कि वाब बापुची वाँ क्या मिलिटरी वाला हाथ मारा है इसे काच उपर रखा था इसी कीत जरूरा था है आज पहली पार आपने इस घर में हाथ उठाया है इसे उठाए रहने दीजे यह आज तक नीचे था इसलिए इस घर की बुनियादों में अशान्ती के दिमक लग कि लिए और इस घर की उजडती उए दुनिया को फिरसे बशालीजी भाबुची फिरसे बशालीजी आज अज एक सोया वजयर जागा इसे जागा इरहना दीजे यह यह लीजे अपनी मशिनगवल और भून कि अठालिये इस घर के शान्ती को अब बबुची लीजे और भू वे मर्त को जगलाइए अब नहीं सोएगा वो त्रे नाम भगवान का तुलू निकला यहताँ से सब्सक्राइब कोही नहीं जाएगा यहां से बार क्या कि वह तुम अंदर जाआओ इनमें से कोई भी अंदर जाएगा तुमें वह तूड़े दूंगी ले झाल दो विधार यह से तंता है मैं कहते हैं तुम चप रहा हूँ और मैं कहता हूं तुम अपिन तुम आफिस Jakobas बंद करो और लांद करेदो बखोन करेंगिश। मुझे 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 म अपने पुट्टों के सामने ताकि वह भी तुमारी तरह मुझे लड़े माले चुड़े चुड़े बखवास बन इंसान की इज्ज़त उसके अपने कर्दूतों से होती है जुन की लाटी से कर दुनिया का सर जुगाने की कोशिक करोगी तो खुद का सर टूटकर अपनी कदों में गिर जाएगा जाव अंदर जावना लाटी मार मार के सारा जिसम नीला कर दूँगा जावना जाती हो न मारूंगा भी और तुम सीता तुम पड़ी लिख्यों ना समझदार हो इस घर के माहूल को समझती हो ना तुम ही चोड़के जा रही थी चला बस दोना दोना बंद ऐसे आरद में बच्चियां रोया नहीं करती हूं बना होने वाले बच्चे के सिहत पूरा सर पढ़ता है तो जाव पर तुमाजी चार नो करो रिकवारची का इंजाम करो यह हमारा होकम है जाओ और यह क्या है मेरी बहु बोटली लेकर जा रही थी जा जा अंदर जा अंदर जा अंदर पर आज तो रोना दोना बंद अरे इदर आ तुम तुम को बढ़ों के मूह लगना किसने सिखाया बला इसने अच्छी बात अभी तो तुम काम पे जाओ मैं शाम को तुम्हारी खबर लूँगा तुम सास की लकड़ी तोड़ती हो अगर आंदा ऐसी हरकत की तो सर तोड़ दूगा चलो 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 अंदर जाओ आप में तो कमारे कर दिया शुबह के नश्र में क्या खायता आपने तुम लोगी जबान बहुत लंबी होती जा रही हैं चलो चलो अंदर जाओ किताब उठाओ और पढ़ना चिलो करो चलो चला नहीं तो मारूंगा चला आप आप अब तेरा लाख लाख शुक्र है आज मेरी जरा से इम्मत निस घर की डूपती वी नईया को बचा लिया ते नाम भगवान का मुझ काला हुआ शैतान का पिता जी को लड़का हुआ है तो मैं जाकर हूँ जाकर आके लिए खुश्या मनाओ अरे भागवान इतनी खुशी का मोका है गुस्ता दूग दे और भाराजा आज़ा नहीं मैं तुम्हारे ले माच चुकी हूँ यह मेरी समाधी है तुम क्या समझती हो मुर्गा आजान नहीं देगा तो सुभा नहीं होगी जिद्धी नीम चड़वेप करें लिके अवलाद तो फिर मरो दादा जी प्लीज दो दिन देखो जरा इधे देखो बुस्ता छोड़ दादी माँ दादी मा दादी मा प्यारी प्यारी दादी मा देखो जरा इधेर देखो बुस्ता छोड़ दादी मा आली मी घरंगर आनो अर्पा है याद तुम्हे कपसे दादी मा दादी मा प्यारी प्यारी दादी मा देखो जरा इधेर देखो गुस्ता छोड़ दादी मा दो तक यही मैं को देखू, शादी हुई मेरी चपते दादी मा, दादी मा, प्यारी प्यारी दादी मा, देखो जरा इधर देखो, पुसा छोड़ दादी मा जिस दिन से तुमने कुछ खाया नहीं है, बच्चोंने नीवाला उठाया नहीं है जिस दिन से तुमने कुछ खाया नहीं है, बच्चोंने नीवाला उठाया नहीं है हमने कभी ऐसा दुपाया नहीं है, मर जाए क्या दादी मा मर जाओ इसकी बला अचे, ये तो ये ही जाहे कब से दादी मा, दादी मा, प्यारी प्यारी दादी मा, देखो जरा इधे देखो, गुसा छो दादी मा दादी मा, दादी मा, प्ये प्ये दादी मा, देखो जरा इधे देखो, दादी मा दादी मा, दादी मा, दादी मा, दादी मा आलू पालक में थी महके हैं मजेदार मकई की रोटी पे असली घी की दार चटनी नव रदन की है आम का आचार मुं में पाने आया ना फेला वह मेरे घुरी हतीन नखरे हैं तेरे का जब के वई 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 दादी मा दादी मा पेरी पेरी दादी मा देखो जड़ा इधर दिखो गुझा चुड़ादी मा आपके बॉलो तो बिस्तर लगा दी देल चमेली वाला सरमी दपा दी खाना खाके बोलो तो पिस्तर लगा दी, देल चमेली वाला सर में दबा दी, जंगा करें ऐसा जब जुएगी दादे, उस तो चलो दादी मा, पत्थर को देखके उठाना, रह जाओगे नीचे तब के, दादी मा, दादी मा, प्यारी प्यारी दादी मा, देखके उठाना, दादी मा, दादी मा, प्यारी प्यारी दादी मा, दादी मा, दादी मा, दादी मा, दादी मा, दादी मा, प्यारी प्यारी दादी मा, दादी मा, दादी मा, प्यारी प्यारी दादी मा, दादी मा, दादी मा गटा चुलो जादीमा, डादीमा, तडीमा, तडीमा, वेरी वेरी दादीमा, पेको जराई धेडिको, गटा चुलो जादीमा आप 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 कर दो आप कि अगर आप कि अगर आप कि अगर अगर विब याद है तुमने एक दिन कहा था कि मेरे जीने से तुम्हें खुशी होगी तो आज मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ क्या वाकरी तुम मुझे खुश देखना चाहती हो हाँ बिलकुल तो क्या तुम मुझसे शादी करोगी कि समझा मैं शादी शुदा हूँ इसलिए शायद तुम जिजक लेगा लेकिन फिकर मत करो मैंने तलाक लेने का फैसला कर लिया राम हाँ धीपा अब बेना सहरे के मुझसे जीया नहीं जाता अकर तुम्हें इंकार कर दिया तो जिन्दगी बेमकसद हो जाएगी मैं वाके खुदकुशी करकी जिन्दगी का खात्मा कर दूंगा लेकिन राम मैं भी तो औरत हूँ ना सोचने के लिए जिन्दगी के फैसले करने के लिए मुझे भी कुछ वक्त चाहिए ठीक है सोच लो मैं तुम्हारे जवाब का इंतिजार करूगा अरे दिपाजी आप बैची क्या देख रही है मैं देख रही हूँ कि आज के मॉडशन जमाने में पती को भगवान की तरह पूजा जा रहा है जय मारा कैसा भी हो दिपाजी मगर हंजुथानी आव्रत हंजुस्तानी सभ्यता की अनुसार हमेशा अपने प हाई पति को भगवान का ही दर्जा देती है पती अपनी पती को देवी का दर्जा नहीं देता। एसा क्यूं? इस क्यों क्या जवाब मेरे पास नहीं है। सीथा जी, आज आपका ये रूप देखकर मेरा दिल भराया। दरसल, मैं आपको कुछ बताने आई हूँ। तरह दिल थाम कर सुनियेगा। यह आप अपने पती को जो इतना बड़ा दर्जा दे रही है उसकी पूजा कर रही है आज आपके इसी पती ने दूसरी शादी करने का फैसला किया है आप सच मुझ देवी हैं इस मंदिर में राम की जगह आपकी मूर्ती होनी चाहिए थी आज आप जैसी देवियों की वज़े से हमारे देश का सर उंचा है हमारी संस्कृती अमर है मुझे पूरा विश्वास है आपका कोई कुछ नहीं बिगाड सकता सीता मैं तुम्हें प्रणाम करती हो तुम महान हो कि नुशकार जिर जी नुस्ते जी क्या वो मेरा हीरों कार तेजर यह तेजर है कि अग्यार वगर मगर भी से आपका चेक वापसा गया है प्राइंक से चेक वापस आगया है यह कैसे बसकता है कि यह आपका फोन इस्तमाल कर सकता हूं तो आपने पैसे दे दी उसको लेकिन पोल नठाई पले आप ये सर हलो यहां एक मिनट प्राम बाबु पुछ रहे हैं कि चेक का स्टॉप पेमिंट क्यों किया गया तो पुछे द आप मैं जानती थी अब जरूल उटाएंगे ज्यादा खुशी का ढोंग करने की जरूत नहीं मैं तुमसे मिलने नहीं आया हूं वो हीरों का हार का जो मैंने तुम्हें दिया था हार हां मैं भी लाई हुआ हुआ ये लेजी इसके अंदर का हार का है मैंने था मैंने थी में रखा था तो वो हार घया का ये बॉकस उसे खा गया ये क्यों नहीं के तुमने अपने चाहने को दे दिया है के अशिशी बाते करें आप देखिए मुझे मैं टली करने के लिए तैयार हूँ लेकिन ऐसा गंदा इल्जाब कभी मेरे दामद पर मत लगाई है तुम मेरी हर बात बाने के लिए तैयार हूँ तो फिर इस तलाख नामे को दस्ताखत करो मैं आपकी हर आंगय के सामने सर चुकाने के लिए तैयार हूँ लेकिन तलाख से पहले मुझे ये तो बताईए मेरा कसूर क्या है कसूर एक सीधे साधे शरीफ आदमी की आखों में धूल चोकर पूछ रही हो कि मेरा कसूर क्या है अरे अगर अगर अपनी इज़त के साथ अपना जमीर नहीं बेचा है तो अपने जमीर के किरेबान में जहाग कर पूछ अपने आप से कि तुने क्या फ़ाप किया है मेरा जमीर, मेरा दिल, मेरे भाबार की तरह पवित्र हैं, मुझे किसी से पुछने के ज़रूत नहीं कि मैने क्या भाप किया है ये वह रहा मैंने रहा जो अपने सीता की अगनी परिक्शा ले सके और ये किसी पर क्या हःँ लगाएगा, ये तो खुद मुझरम है बूत तो आपके सर पर सवार है श्री धन राज इस वक्ता से नहीं अपने पार्टनर से बात कर रहा हूं कौन पार्टनर न तुम मेरे पार्टनर हो और नो तुम्हारा उस कंपनी की अधिकार हैं आप शायद भूल रहें कि कानूनी तौर पर मैं इस कंपनी का एक पाटनर हूँ और अगर मैं चाहूं तो कंपनी तो एक तरफ इस हवेली को भी निलाम करवा सकता हूँ जिस बाप की उंगली पकड़के तूरी चलना सीखा आज इसी बाप की कंपनी उसे घर को निलाम करने की धंकी दे रहा है तू इतला सेदा हो गया तू वाँ एक बाप के लिए से बढ़कर खुशी का दिन और क्या हो सकता है कि इसके अलार इतनी स्यानी हो गई है मुभारक को बेटे मुभारक को चाओड़िया फजूली पार इस आपको क्या हो गया है आपके दिल में इस घर के खिलाफ किसने जाहर भर दिया बताईए बताईए मैं आपके पायर पड़ती हूँ बताईए ना अरे नालायाख मेरी देवी जैसे बहुक तुने कुल्शा कहा इससे ता च्छता तेरे पैदा होते ही तेरे गला गुंते थी तुम लोग और चाहते ही क्या हो तुम सब लोग मेरी मौत चाहते हो इस पाथ की पस्ती में रहने वाला हर इंसान मेरी मौत का इंतजार कर रहा है में नहीं मरूंगा, मैं जियूँगा, अपनी जिन्देगी जियूगा, और एश से जियूगा, में तुम लोग से कोई रिष्टा नहीं, कोई नाता नहीं तुम जा बेटा, एक बाद मेरी सुन ले बेटा, ऐसे मचा, एक बार अपने बुले बाप को मर जाने थे, उसकी अर्थी को कांधा दे थे, उसकी चिता में आग लगा थे उसकी बार जो जी मैं करना बेटा, जो जी मैं करना राम, इतने दिनों के बाद आये हो, अपने बच्चे का मूँ तो देख लो मैं और इस पाप की गठरी का मूँ देखू, इसका मूँ उसी को दिखाओ जो इसका पाप है भावी, क्या बात है भावी, तुम रोखे रही हो अमर, राम आया था, उसने सीता पर हीरों के हार का चोरी का अलसाम लगाया और जाते जाते ये भी कह गया, कि बच्चा उसका नहीं है, उसका बाप कोई और है अच्छा है हार, बहुत अच्छा है, अब मुझे बताओ, ये हार तुम्हारे पास कहां से आया मैंने बताया था ने कि भावी ने मुझे ये हार तुम मुझसे शादी नहीं कर सकती है हाँ, मैं दूसरे का सुहाग उजाड कर, उस सुहाग के खून को सिंदूर बना कर, अपनी मांग में नहीं लगा सकती बंद करो ये बक्वास, मुझसी जूटी दलीरों से बहुत धोके खा चुका हूँ तुमने धोके नहीं खाये, बल्कि तुमारी आँखों ने तुम्हें खुद धोका दिया है, तुमने जिस अम्रित को जहर समझकर ठुकरा दिया, वो सीता भावी अम्रित है, वो सीता भावी हजार देवियों से महान है मैंने तुमसे प्यार किया और अब सीता तुम्हारी भावी हो गई यह तुमसे किस ने कहा कि प्यार सरफ इश्च करने वालों के दर्म्यान होता है किया भाई बहन का पयार नहीं होता तोस्त दोस्त में पयार नहीं होता अपनी ओला52 करते उस हो कि इस हाथ रहत ना मत सबाच beiden एक यहां कितनी यूरत्तों का गला गोतूंगा मैं आज विश्वास हो गया विश्वास हो गया के और जान दीवाइगे दूसरा नाम है मेरा और तुम्हारा अब कोई संबंध नहीं है लेकिन आपप हमिए घर लेकर ही мі प्रवाइब तो मैं भी हाथ उठा सकता हूं मगर मैं ऐसा नहीं करूगा क्योंकि मैं मारूंगा तो चोट भावी को लगेगी अरे तू क्या मारेगा बुजदिल तू तो आस्थीन का साफ है साफ और फिर में वहां क्या केरा उस कुल्टा के साथ प्यार का नाटक जगें हुआ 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 है क्या करता है तू ँप्र ही जिसमन धैट ईश्मन उच्वन की अब्रूगाँ अरे बोलना है तू माट ठीक कहा हूं पताजी यह वह सलील भाई है जिसने अपने बड़े भाई की पत्नी के साथ जो रिष्टे में इसकी बड़ी भावी लगती है और धर्म के अनुसार इसकी मां समान होती है इस जमीर फरोष्टे उसके साथ नाजाइज रिष्टे पैदा कर लि जुर्म किसी और ने किया है और आप पाप का नाम लेकर किसी और बेगुनहा को गुनेगार ठहरा रहे हैं इस सारे फसाद की जड़ आपकी ये बहन है ये चोटी है जो हार आपने सिता भावी को दिया था वो सिता भाविन अमर भाईया को नहीं दिया था वो हार बलकि इसन और हमारे पास हर सबूत के तोड है वह या बता देंको राम भाईया के दिमाग में सिता भावी के खिलाफ शक का बीच कैसे बुए था अमर हमेशा भावी को आशा की प्यार की बातें सुनाय करता था उस दिन भी वह ही कह रहा था लेकिन भावी सुनना नहीं चाहरी थी इतने कमे ने आनि राम भाईया मने फिर भावी के खिर बोलकर भाईया के दिल का शक और विक खारी आतो ने वी Zhang वीच्वास हो गया ब्लकुल नहीं की और की वा कई शनी बातों पर शक करने वालों में से नहीं मैंने खुद अमर को संपस्स करतें करतें हैं यह सुना और पिर अध और भावी को गार्डन में इसलिए बुला रहा था ताकि वो उन्हें मुझसे मिला सके अमर ने मुझसे कहा था कि भावी उनकी मा जैसी है और जब तक वो मुझे पसंद नहीं कर लेती मैं इस घर में बहु बनकर नहीं आ सकत तो फिर तो फिर शादी की दिन मैंने सीता को अमर मुख देखा था दूसरा नहीं क्योंकि उस वक्त उस कमर में मैं भी उनके सामने मौजूद था जूट बिलकुल जूट तुम वह नहीं थे यह रहा उसका सबूद जब अमर अपनी भावी को गोद में उठाएथा तब मैं वहीं मौझुद था और उनकी तस्वीर उता रहा था, अमर अपनी भावी को इसलिए उठा रहा था, क्योंकि उनकी तबियत अच्छी नहीं थी, और नीचे नहीं जाना चाहती थी, और ये बच्चे की तरह अपनी भावी मा को गोद में उठा के नीचे ले जाने की जित कर रहा था, मेरे सामने, अब आया कुछ दिमागे शरीफ में हाँ बेटे इस चांडालनी की बातों में आकर तुन्हें माँ बेटी के रिष्टे का अपमान किया है और ये चांडालनी तुप पैदा होते हैं मर्ट यो नहीं गई सुलिया अरे सुलिया तुन्हें देवी की पावितरता को गाली दिये भग्वान तुझे कभी माफ नहीं करेगा कभी माफ नहीं करेगा तुझे सिधा सिधा माफ पाव्वान तुझे स्वर्द जैसा घर था अपना, मंदिल मेरे प्याद था तू जाओ मेरी पूरी हुई ना, तू पाओ सुकना मेरा सुपी रहे सजना, घर अंकना, जाने कहाँ उलगुई मेरे सजना मैं तो चली चांती हुई घर अंकना, मैं चली, मैं चली चोड़की तेरा घर अंकना, मैं चली, मैं चली, चोड़की तेरा घर अंकना, चोड़की तेरा घर अंकना कि लाओ, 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 लाओ क्चाएर्ँ फिता आ'd य्रूठ तुराउड़ क्चाएर्ण हुआ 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 हु झाल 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 कि आقة. कि भsix हं एफ उन्माने दे जी जी जीटो ज Aww Chung 잠깐 No जीजर किस जनma कि ki तो भाज़ माने नहीं से बज़े हैं जन्फी कर दोरे में जल्दी आओ जैसे वाटे जाओ जैसे कि लोगेंदे करें है । होब जैसे पहुआ ही जैसे पहुआ के जोब में तरहे हैं कि प्लेश और जाल जाले जैसे पहलो ! कि उठो भावी उठो भावी तुम्हारे करीब बैठे हैं आके खुलो तुम्हें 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 सिता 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 Τुम क्या करनी जा रही थी तो मैं हूँ सेजा तो मुझे मिलनी चाहिए सेजा मुझे मिलनी चाहिए सिता savory adult एक कप्रा के लिए सिता सिता तो बिज्जान भी दे सकती है राम पिता जी पिता जी आपने मुझे राम का नाम तो दिया लेकिन मैं शक के आग में जल कर राम के नाम की इज़त ना रख सका मैंने सीता की पवित्रता पर शक किया लक्षमन जैसे भाई के रिष्टे को गाली थी बड़ा बाई शक करे गलती करे मारे कुछ भी करें मगर पाउ छोने का हक सिर्फ चोटे भाई का होता है और आप मुझे मेरा यह हक मचे नहां हम अरे नहीं हमर मुझे बाफ कर दो मैं बात को मैंने सारी जिन्दगी जो गलती की वह गलती तूने भी की मैंने अपने पत्नी को उसकी आवकाद से ज्यादा छूट दे दे थी और तुने अपने पत्नी की भगवान से ज्यादा पूजा कर डाली थी यही हम दोनों की गलती थी जिसमें मर्द इंजन की तरह होता है और ड्राइवर की तरह होती है अब अगर ड्राइवर इंजन को उसकी मनमानी करने दे या इंजन खुद की मनमानी शुरू कर दे तो जिसमें प्यार से सही मगर एक दूसरी की लगाम थाम की रखनी चाहिए और तब आराम से बिना जट के खायवे जिन्दे की गाड़ी खुशियों के प्लेटफॉर्म तक पहुंच जाती है और यही ए घरगर की कानी, बाकी रहे नाम भागान का और मू काला हो मैं की बोले, सबी बोले यह पहली मर्दा तुमने अकल की बाच चुछा जी मुकाला हो, शाताव